तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है hindi grammar. जी हाँ, एकदम ज़बरदस्त और धुआंधार तरीके स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग hindi grammar यानी कि हिंदी व्याकरण। हर एक टॉपिक में आप लोगों को पढ़ाऊंगी जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब आप लोगों को हिंदी व्याकरण को लेकर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हिंदी व्याकरण पढ़ाने के लिए अब मैं आ गई हूँ। ठीक है, हिंदी व्याकरण से एक परसेंट भी डाउट आप लोगों के माइंड में मैं होने ही नहीं दूंगी। अगर कोई भी डाउट होगा तो कमेंट में लिखकर पूछिएगा, नहीं तो मेरी तो कोशिश यही रहेगी कि आप लोगों के हंड्रेड परसेंट डाउट को आउट किया जाए, हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट क्लियर हो। So now without any delay let's go to start. काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, हिंदी व्याकरण के सभी टॉपिक को कवर करेंगे, हर एक एक पॉइंट कवर होगा और आप लोगों के एग्जाम में एक भी क्वेश्चन हिंदी व्याकरण से नहीं छूटेगा, मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि हिंदी व्याकरण किसे कहते हैं, क्योंकि व्याकरण आखिर है क्या। व्याकरण से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ज़रूरी ये है जानना कि आखिर व्याकरण किसे कहते हैं। व्याकरण को इंग्लिश में कहा जाता है Grammar और उर्दू में कहा जाता है कवायद। ठीक है, व्याकरण समझिए किसे कहते हैं। हिंदी व्याकरण यानी कि हिंदी भाषा को लिखने, पढ़ने, बोलने और सीखने के लिए जो नियम और कानून होते हैं, जो कायदे कानून, रूल और रेगुलेशन होते हैं ना, उन्हीं को तो कहते हैं हम लोग व्याकरण। हमें हिंदी भाषा को पढ़ने, सही तरीके से लिखने के लिए, सही तरीके से बोलने के लिए नियम और कानून को पढ़ना पड़ता है। हिंदी भाषा के कुछ रूल और रेगुलेशन हैं, उसको इकट्ठे में क्या कहते हैं, व्याकरण कहते हैं। और उसी तरह इंग्लिश Grammar होता है, यानी कि इंग्लिश भाषा को सीखने के लिए जो नियम और कानून होते हैं, इंग्लिश भाषा को सही तरीके से बोलने के लिए, लिखने के लिए, उसका एक अलग ही कानून है, अलग ही नियम और कानून है। तो उसके लिए आप लोगों को इंग्लिश Grammar पढ़ना होता है, उसको कहते हैं इंग्लिश Grammar. हिंदी भाषा को पढ़ने के लिए जो हम नियम और कानून पढ़ते हैं उसको कहते हैं हम लोग हिंदी व्याकरण। और वही बात करें अगर उर्दू की, तो उर्दू भाषा के भी एक अलग अपना नियम और कानून है। उर्दू भाषा को लिखने, पढ़ने, बोलने के लिए, सीखने के लिए, सही तरीके से लिखने के लिए जो नियम और कानून है उसको इकट्ठे में कवायद कहा जाता है। कायदा और कानून को ही क्या कहते हैं, इकट्ठे में कवायद कहते हैं। तो उर्दू कवायद में आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, आप लोग जानते भी होंगे, हर एक एक टॉपिक पढ़ा चुकी हूँ और आप लोग टेंशन फ्री हो जाइए। अगर वो सभी वीडियो देखे हैं तो उर्दू कवायद से मैं गारंटी ठोक कर बोलती हूँ कि एक भी क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में छूटेगा नहीं। ठीक है, तो चलिए, I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि व्याकरण किसे कहते हैं। ठीक है, हिंदी व्याकरण बोलिए या फिर hindi grammar बोलिए या फिर हिंदी कवायद बोलिए, बात एक ही है। कवायद का मतलब क्या, व्याकरण या फिर Grammar. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हिंदी व्याकरण को चार भागों में बांटा गया है। आप लोग अगर उर्दू कवायद पढ़े होंगे या फिर नहीं भी पढ़े होंगे कोई दिक्कत नहीं है। उर्दू ग्रामर को यानी कि उर्दू कवायद को भी पांच भागों में बांटा गया है, इल्म सर्फ, इल्म हिजा, इल्म सर्फ, इल्म नहव, इल्म बयान और इल्म उरूज़। ठीक है, तो उसी तरह आप यूँ कह सकते हैं हिंदी व्याकरण को भी चार भागों में बांटा गया है। पहला जो भाग है वो है वर्ण विभाग, दूसरा भाग है शब्द विभाग, तीसरा है पद विभाग और चौथा है वाक्य विभाग। वर्ण विभाग के अंतर्गत नाम से ही क्लियर है कि वर्ण के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। वर्ण, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण, ठीक है। स्वर को डीपली पढ़ना है, स्वर वर्ण के कितने टाइप हैं, कितने प्रकार हैं, व्यंजन वर्ण के कितने प्रकार हैं, और उसके बाद से वर्ण का उच्चारण स्थान आप लोगों को पढ़ना है। मतलब टोटली वर्ण यानी कि लेटर, अक्षर के बारे में आप लोगों को वर्ण विभाग के अंतर्गत पढ़ना है। ठीक है, उसी तरह शब्द विभाग है, नाम से ही क्लियर है। शब्द विभाग के अंतर्गत यानी कि इस भाग के अंतर्गत हम लोग सिर्फ शब्द के बारे में पढ़ते हैं। तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, सभी तरह के जितने भी शब्द हैं ना, शब्द के बारे में आप लोग पढ़ते हैं शब्द विभाग के अंतर्गत। उसी तरह पद विभाग है, इसमें आप लोगों को नाउन, प्रोनाउन यानी कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण वगैरह पढ़ना रहता है पद विभाग के अंतर्गत। और उसी तरह वाक्य विभाग, नाम से ही क्लियर है, इसमें वाक्य को पढ़ते हैं यानी कि सेंटेंस, वाक्य कैसे बनाए जाते हैं, शुद्धि अशुद्धि, वाक्य अलग अलग टाइप के वाक्य के बारे में पढ़ना है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, साधारण वाक्य। ठीक है, तो इसमें सिर्फ वाक्य के बारे में, तो इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया है, वाक्य विभाग। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हिंदी व्याकरण को चार भागों में बांटा गया है। पहला है वर्ण विभाग, दूसरा है शब्द विभाग, तीसरा है पद विभाग और चौथा है क्या, वाक्य विभाग। ठीक है, एक बार और फिर से रिपीट कर दे रही हूँ। वर्ण विभाग के अंतर्गत हम लोग सिर्फ वर्ण के बारे में पढ़ते हैं। शब्द विभाग के अंतर्गत हम वर्ण यानी कि अक्षर, आप यूँ कह सकते हैं लेटर, वर्ण और अक्षर में थोड़ा सा अंतर है, वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। ठीक है, तो वर्ण विभाग के अंतर्गत हम लोग सिर्फ वर्ण यानी कि लेटर के बारे में पढ़ते हैं, शब्द विभाग के अंतर्गत सिर्फ शब्द के बारे में पढ़ते हैं और पद विभाग के अंतर्गत शब्द विभाग के अंतर्गत सिर्फ शब्द के बारे में और शब्द से किस तरह वाक्य बनते हैं ये भी शब्द विभाग के अंतर्गत ही पढ़ा जाता है। और पद विभाग के अंतर्गत संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण वगैरह पढ़ते हैं। और चौथा है वाक्य विभाग, इसमें सिर्फ वाक्य के बारे में पढ़ते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे वर्ण विभाग, क्योंकि इससे आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले वर्ण विभाग के अंतर्गत हम लोगों को पढ़ना है ध्वनि किसे कहते हैं। ध्वनि किसे कहते हैं समझिए। यहाँ पर ध्वनि उसे कहते हैं जो हमारी कानों से सुनाई दे। जैसे कि मैं बोली अ, आ, ई, ई, उ, उ, तो जो भी आवाज़ आप लोगों के कानों में सुनाई दी उसी को कहते हैं ध्वनि। ठीक है, I hope आप लोग को ध्वनि समझ में आ गया होगा। मतलब कि भाषा की शुरुआत जो होती है ना, ध्वनि से ही होती है। बिना ध्वनि के भाषा की शुरुआत हो ही नहीं सकती। मैं बोलती रह जाऊँ अ, आ, ई, ई, उ, उ, कुछ भी बोलते रह जाऊँ और आप लोगों को सुनाई दे ही ना, तो क्या फ़ायदा मेरे बोलने की और क्या फ़ायदा भाषा की। मैं कुछ भी बोलूँ, बोलते रह जाऊँ और आप लोगों को सुनाई ही ना दे, यानी कि ध्वनि रहे ही ना, तो फिर मेरे बोलने से कुछ फ़ायदा होगा? मेरी फीलिंग्स, मेरी भावनाओं को आप लोग सुन पाएंगे? नहीं सुन पाएंगे। इस दुनिया में जितने भी लोग हैं वो कुछ भी बोले, ध्वनि सुनाई ही ना दे, तो वो अपनी भावनाओं को एक दूसरे से व्यक्त नहीं कर पाएंगे, तो ये भाषा का दी एंड हो जाएगा वहीं पर। तो इसीलिए भाषा की शुरुआत जो होती है ना, वो ध्वनि से होती है। तो I hope आप लोगों को ध्वनि समझ में आ गया होगा। हमारी कानों से जो सुनाई देती है उसी के कह, उसी को क्या कहते हैं? ध्वनि। अब समझते हैं वर्ण को। वर्ण किसे कहते हैं? तो वर्ण के अंतर्गत वो सभी ध्वनियाँ आती हैं जिसको हम और अधिक खंडों में विभाजित नहीं कर सकते हैं, यानी कि और टुकड़ों में नहीं बांट सकते हैं। जैसे कि अ, आ, छोटी, बड़ी, ये सभी क्या कहलाएंगे? वर्ण कहलाएंगे, जिसको हम लोग और टुकड़ों में नहीं बांट सकते। क्या हम अ को और टुकड़ों में बांट सकते हैं? नहीं। जैसे कि मैं बोल दी कमल, तो कमल को हम लोग जी हाँ तीन टुकड़ों में बांट सकते हैं, क्योंकि कमल में तीन अक्षर है, क, म, ल, तीन अक्षर है, तो तीन टुकड़ों में बांट दिए। उसी तरह हम लोग चाहे तो क को भी दो टुकड़ों में बांट सकते हैं। क जो है ना, क प्लस अ से मिलकर बना है। उसी तरह म, म प्लस अ से मिलकर बना है। ल, ल प्लस अ से मिलकर बना है। तो देख रहे हैं यहाँ पर टुकड़ों में बांट दे रहे हैं, लेकिन अब हम चाहे कि इस अ को भी और टुकड़ों में बांट दें तो नहीं बांट सकते। अगर हम चाहे कि इस ल को भी और टुकड़ों में बांटते तो नहीं बांट सकते हैं। उसी तरह हम अ को भी, ये वाले अ को भी हम और टुकड़ों में बांट दें तो नहीं बांट सकते हैं। यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि वर्ण जो होती है ना, सबसे छोटी इकाई होती है जिसको हम और टुकड़ों में नहीं बांट सकते हैं। वर्ण के अंतर्गत वे सभी ध्वनियाँ आ जाती हैं जिसको हम और खंडों में विभाजित नहीं कर सकते और टुकड़ों में नहीं बांट सकते हैं। तो इसके अंतर्गत क भी आ जाएगा, ख भी आ जाएगा, ग भी आ जाएगा। ध्यान दे, ये वाला जो क है ना ये अक्षर है और ये वाला जो क है ना ये वर्ण है। अभी मैं आप लोगों को वर्ण और अक्षर में अंतर बताऊंगी, अभी ध्यान में रखिएगा। ये वाला वर्ण कहलाएगा और ये वाला अक्षर कहलाएगा। ये है वर्ण, क के नीचे हल है और यहाँ पर क के नीचे हल नहीं है, ये सिर्फ नॉर्मली क लिखा गया है, तो इसको कहेंगे अक्षर, इसको कहेंगे वर्ण। अभी मैं आप लोग को अंतर बताऊंगी, टेंशन फ्री रहिए। तो ये है क, ख, ग और घ, ये जितने भी है अ, आ, इ, ई, ये सभी क्या कहलाएंगे? वर्ण कहलाएंगे, जिसको हम और टुकड़ों में विभाजित नहीं कर सकते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो आप यूं कह सकते हैं कि वर्ण को ही जब हम लोग मुंह से बोलते हैं तो ध्वनि निकलती है। अ, आ, छोटी बड़ी जो अब हम लोग बोलते हैं तो इसी से तो ध्वनि निकलती है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि वर्ण का मौखिक रूप है ध्वनि, मौखिक रूप है क्या? ध्वनि, ठीक है। और उसी तरह ध्वनि का लिखित रूप, ध्वनि का लिखित यानी कि ध्वनि को जब हम लिख देते हैं, अ को लिख दिए, आ को लिख दिए, तो वो क्या हो गया? वर्ण हो गया। यानी कि ये क्या है? वर्ण ध्वनि का लिखित रूप है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
ठीक है, तो ध्वनि का लिखित रूप वर्ण, जिसको और टुकड़ों में नहीं बांट सकते हैं, और वर्ण का मौखिक रूप यानी कि वर्ण को अपने ज़ुबान से बोल दिए, अपने मुख से बोल दिए तो जो आवाज़ हमें सुनाई देती है उसको कहते हैं ध्वनि, यानी कि मौखिक रूप है ध्वनि। ठीक है, ध्वनि और वर्ण में आई होप आप लोगों को थोड़ा सा अंतर है, मतलब दोनों को एक ही कहेंगे, ध्वनि और वर्ण एक ही बात है, ध्वनि का दूसरा नाम ही है वर्ण। ठीक है, बस यहाँ पर थोड़ा सा अंतर आप लोगों को समझना था और आई होप आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। अब हम लोग समझते हैं वर्णमाला को। जितने भी अभी वर्ण मैं आप लोगों को बताई, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, और जितना भी क, ख, ग, घ मैं लिख कर लिखी थी यहाँ पर, ये जितने भी वर्ण है, टोटल कितने वर्ण है, बावन वर्ण। हिंदी भाषा में टोटल बावन वर्ण है और इस बावन के बावन वर्ण को, वर्णों को जब हम लोग क्रमबद्ध समूह में सजा देते हैं, यानी कि वर्णों का क्रमबद्ध समूह ही क्या कहलाता है, वर्णमाला कहलाता है। ध्यान से समझना यहाँ पर ज़रूरी है। वर्णमाला किसे कहते हैं, वर्णों का क्रमबद्ध समूह। क्रमबद्ध समूह ज़रूरी है क्योंकि बावन के बावन वर्ण जो है ना, इसको क्रमबद्ध तरीके से यानी कि व्यवस्थित तरीके से सजाया जाता है, माला में पिरोया जाता है, एक तरह से माला की तरह सजा दिया जाता है, एक के बाद एक, एक के बाद एक, अ, आ, ई, ई। आप लोग ऐसे थोड़ा ना याद किए हैं, अ, क, च, ट, यानी कि कहीं क रख दिए, कहीं च रख दिए, कहीं आ रख दिए, कहीं ई रख दिए, इसी तरह कहीं कहीं नहीं रख दिया जाता है, इसको सजाया गया है। जितने भी बावन के बावन वर्ण हैं इसको एक माला की तरह सजा दिया गया है और एक समूह बना दिया गया है। तो वर्णों का क्रमबद्ध यानी कि व्यवस्थित तरीके से सजा कर जो समूह बनाया गया है ना, उसी को कहते हैं वर्णमाला। यानी कि वर्णों का क्रमबद्ध समूह क्या कहलाता है, वर्णमाला कहलाता है। और वर्णमाला के अंतर्गत कितने वर्ण हैं, तो बावन वर्ण हैं, याद रखना है। कितने वर्ण हैं, बावन वर्ण हैं। अब हम लोग समझते हैं इस बावन के बावन वर्ण को दो भागों में बांटा गया है, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। और यहीं से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्वर वर्ण के अलग अलग टाइप है, व्यंजन वर्ण के भी अलग अलग टाइप है और यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो समझते हैं हम लोग यहाँ पर वर्ण जो था बावन, उसको दो भागों में बांटा गया। पहला स्वर वर्ण जिसकी संख्या तेरह, याद रखिएगा स्वर वर्ण की संख्या कितनी है, तेरह, और व्यंजन वर्ण की संख्या थर्टी नाइन, उनतालीस। उनतालीस और तेरह को मिला देंगे तो वापस से बावन बन जाएगा। ठीक है, यानी कि स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण को मिला देंगे तो वापस से बावन का बावन वर्ण बन जाएगा। ठीक है, और इसी बावन वर्ण को दो भागों में बांटा गया है, तो तेरह का तेरह का तेरह वर्ण जो है ना वो स्वर वर्ण कहलाया है और उनतालीस का उनतालीस का उनतालीस वर्ण क्या कहलाया है, व्यंजन वर्ण कहलाया है। ठीक है, तो समझते हैं कि स्वर वर्ण किसे कहते हैं। स्वतंत्र रूप से उच्चारण किए जाने वाले वर्ण को कहते हैं स्वर वर्ण। इसके अंतर्गत आ जाएगा अ, मतलब कि ये ऐसे वर्ण होते हैं जिसको उच्चारण करने के लिए किसी दूसरे वर्ण की आवश्यकता नहीं होती है। इसको हम लोग स्वतंत्र रूप से उच्चारण कर सकते हैं। ठीक है, देखिए अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अ, ये जितने भी हैं वो सभी क्या कहलाएंगे? स्वर वर्ण कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि इनको उच्चारण करते समय हम लोग स्वतंत्र रूप से उच्चारण कर रहे हैं, यानी कि किसी दूसरे वर्ण की सहायता हम लोग नहीं ले रहे हैं, किसी दूसरे वर्ण की मदद नहीं ले रहे हैं। अ हम लोग स्वतंत्र बोल रहे हैं, अ, आ, ई, ई, किसी दूसरे वर्ण की सहायता हम लोग ले रहे हैं नहीं, स्वतंत्र रूप से बोल रहे हैं अ, आ, ई, ई, उ, ऊ। ठीक है, तो इस तरह के वर्ण को क्या कहते हैं? स्वर वर्ण कहते हैं। लेकिन वही बात करें व्यंजन वर्ण की, तो व्यंजन वर्ण को बोलने के लिए हमें स्वर वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है। जैसे कि लिख भी दी हूँ, स्वर वर्ण की सहायता से ही व्यंजन वर्ण को उच्चारण किया जाता है। जैसे कि क, क के नीचे हल है, याद रखिएगा, ख, ग, घ, ये जितने भी है क से लेकर ज्ञ तक टोटल के टोटल थर्टी नाइन वर्ण, इन सभी वर्ण को उच्चारण करने के लिए हमें स्वर वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है। इस, ये जो मैं लिखी हूँ इसको बोलेंगे क। जब क बोलेंगे तो ध्यान दीजिए, आप लोग बोलिए और फिर आप, आप जो बोल रहे हैं उस पर ध्यान दीजिए। क, क जब बोला जा रहा है तो क के साथ अ का प्रोनाउंसिएशन दिख रहा है, क यानी कि क भी है और इसमें अ भी आ रहा है, क क यानी कि अ भी आ रहा है, यानी कि इसको बोलने के लिए हम लोग स्वर वर्ण की सहायता ले रहे हैं। क यानी कि अ इसमें है तभी तो क बोल रहे हैं ना। अच्छा, मतलब व्यंजन वर्ण को बिना स्वर वर्ण की सहायता से हम लोग बोल ही नहीं सकते हैं। जितने भी स्वर वर्ण हैं तेरह का तेरह, इसको छोड़कर इसका मदद लिए बिना आप लोग व्यंजन वर्ण को बोलकर दिखाइए, आप लोग बोल ही नहीं सकते हैं। इसको क बोलेंगे तो क में अ आ जा रहा है, तो स्वर वर्ण की मदद नहीं लेना है। इसको कुछ और बोलिए, क को की बोलिए, की बोलेंगे फिर भी तो की में ई आ रहा है ना, की बोल रहे हैं तो ई आ रहा है, तो ई भी तो स्वर वर्ण है, स्वर वर्ण की मदद लेना ही नहीं है। कुछ और बोलिए क को, इसको मतलब कुछ और बोलिए। कु बोल रहे हैं, कु बोलेंगे तो कु यानी कि ऊ आ जा रहा है, यानी कि ऊ भी क्या है, स्वर वर्ण है। बिना स्वर वर्ण की सहायता से, बिना इसकी मदद से आप लोग व्यंजन वर्ण को बोल ही नहीं सकते हैं। यानी कि व्यंजन वर्ण को सिर्फ लिखा जा सकता है, बोला नहीं जा सकता। बोलेंगे तो सिर्फ और सिर्फ स्वर वर्ण की सहायता से, मतलब व्यंजन वर्ण को सिर्फ लिख सकते हैं, बोलेंगे तो किसकी मदद से, तो स्वर वर्ण की सहायता से। बिना इसके हम लोग बोल ही नहीं सकते हैं व्यंजन वर्ण को। और जब व्यंजन वर्ण को स्वर वर्ण की मदद से बोलते हैं तो वो बन जाता है अक्षर। ठीक है, अब समझाती हूँ कि वर्ण और अक्षर में अंतर क्या है। आप लोग के माइंड में ये भी डाउट उठ रहा होगा कि मैं क के नीचे ये डैश यानी कि हल क्यों दी हूँ, ख के नीचे भी ये हल क्यों दी हूँ, ग के नीचे भी हल क्यों दी हूँ। अब समझिए, यहाँ पर आप लोग बचपन में याद किए होंगे क, ख, ग, घ, ये याद किए होंगे ना क से लेकर ज्ञ तक। तो ये सब क्या है, ये सब अक्षर है। क्या है, ये अक्षर है। और अभी जो मैं आप लोगों को ये लिखी हूँ ये सब वर्ण है। क के नीचे क्या है, हल, ख, ग, घ, ठीक है, और ज्ञ तक अगर हल रहेगा तो ये सब क्या है, वर्ण है। क्या अंतर है वर्ण और अक्षर में? तो वर्ण को हम लोग सिर्फ लिख सकते हैं। ये जितने भी है ना, क ख ग घ, ये जितने भी वर्ण है, व्यंजन वर्ण, व्यंजन वर्ण को हम लोग सिर्फ लिख सकते हैं। और जब हम इन व्यंजन वर्ण को बोलेंगे ना, बोलेंगे तो स्वर वर्ण की मदद से ही तो बोलेंगे। इस ये जो लिखा है इसको क्या पढ़ेंगे? अगर आप लोग क पढ़ते हैं तो क में क्या है, अ है, यानी कि स्वर्ण वर्ण की मदद लेकर हम लोग पढ़ रहे हैं। तो क में जब हम लोग स्वर्ण वर्ण जोड़कर पढ़ते हैं क, तो यही बन जाता है क्या, ये वाला क, यानी कि इस क में क्या है, क है और प्लस अ है, दोनों मिलकर बना है ये क। यानी कि अगर क के नीचे हल है तो समझिए कि सिर्फ ये व्यंजन वर्ण है, ख के नीचे हल ही है तो समझिए कि ये व्यंजन वर्ण है, ग के नीचे हल है तो समझिए कि ये सिर्फ व्यंजन वर्ण है। मतलब कि इसको सिर्फ लिख सकते हैं और बोलेंगे तो स्वर्ण वर्ण की मदद लेकर बोलेंगे तब वो क्या बन जाएगा, ये अक्षर बन जाएगा। यानी कि क को जब आप, आप लोग बोलेंगे तो क यानी कि अ जा रहा है, स्वर वर्ण की मदद से बोल रहे हैं। तो जब इस व्यंजन वर्ण को बोलेंगे क तो स्वर वर्ण की मदद से आप लोग बोल रहे हैं ना, तो इस यही क्या बन जाएगा, अक्षर बन जाएगा। यानी कि यहाँ पर बारीकी से समझिए, क ख ग घ ये जितने भी व्यंजन वर्ण है इसको हम लोग लिख सकते हैं, पढ़ नहीं सकते, बोल नहीं सकते हैं। बोलेंगे तो स्वर्ण वर्ण की मदद से ही बोलेंगे। और जब हम लोग क ये जो, जो लिखा है व्यंजन वर्ण इसको बोलेंगे क तो अ आ जा रहा है ना, यानी कि क प्लस अ आ रहा है, तो ये क प्लस अ यानी कि व्यंजन वर्ण है प्लस क्या आ जा रहा है, स्वर वर्ण, यानी कि स्वर्ण वर्ण मिलाकर हम लोग इसको क पढ़ रहे हैं तो इसमें ये वाला जो है ना क, ये अक्षर कहलाएगा। यानी कि यही वाला क के नीचे जो हल है ना, जब हम लोग पढ़ रहे हैं क यानी कि स्वर्ण वर्ण की मदद लेकर जब हम लोग पढ़ रहे हैं तो यही बन जा रहा है क्या, ये वाला क, यानी कि अक्षर बन जा रहा है, क्योंकि हम लोग इसमें स्वर वर्ण मिला दे रहे हैं। ये ख जो लिखा है ना, ख के नीचे हल है, इसको सिर्फ हम लोग पढ़ लिख सकते हैं, पढ़ेंगे नहीं। पढ़ेंगे तो स्वर्ण वर्ण की मदद से लेकर ही पढ़ेंगे। और जब हम लोग स्वर्ण वर्ण की मदद से मदद से पढ़ेंगे ख, तो ये बन जाएगा क्या, ये वाला ख, यानी कि नॉर्मल ख बन जाएगा और इसको कहेंगे अक्षर। यानी कि ख में ये जो व्यंजन वर्ण है इसमें स्वर्ण वर्ण हम लोग मिला दिए, ख पढ़ रहे हैं, इसको सिर्फ लिख सकते हैं, इसको पढ़ेंगे तो ख पढ़ेंगे, नहीं तो खी पढ़ेंगे, नहीं तो खू पढ़ेंगे, कुछ भी पढ़ेंगे ना तो स्वर्ण वर्ण की मदद से ही पढ़ेंगे, ठीक है, बोलेंगे तो ख जब आप लोग बोल रहे हैं तो लास्ट में क्या आ रहा है, अ, यानी कि स्वर्ण वर्ण मिलाकर बोल रहे हैं, तो इस इसको पढ़ रहे हैं तो स्वर्ण वर्ण मिलाकर, अ मिलाकर, अ मिलाकर आप लोग पढ़ रहे हैं तो व्यंजन वर्ण प्लस स्वर्ण वर्ण दोनों मिल जा रहा है तो क्या बन जा रहा है, ख, यानी कि ये नॉर्मल ख अक्षर बन जाता है। तो आप यूँ कह सकते हैं कि व्यंजन वर्ण उस तरह के वर्ण को कहते हैं जो बिना किसी, जो बिना स्वर्ण वर्ण की सहायता से हम लोग बोल ही नहीं सकते हैं, और अक्षर उसे कहते हैं जो व्यंजन वर्ण और स्वर्ण वर्ण का सम्मिलित रूप होता है। मतलब कि अक्षर में व्यंजन वर्ण भी होता है और स्वर वर्ण भी होता है, दोनों मिलाकर क्या बनता है, अक्षर बनता है, ठीक है। क ख ग घ, अब आप लोग बचपन में जितना भी क से लेकर ग तक याद किए हैं, च छ ज झ जितना भी, तो वो सब क्या है, अक्षर है। जिसमें जब आप लोग पढ़ रहे हैं क ख ग, तो क यानी कि क व्यंजन वर्ण भी है और प्लस अ यानी कि स्वर वर्ण भी है, दोनों मिलाकर आप लोग पढ़ रहे हैं, तो जिसमें व्यंजन वर्ण और स्वर वर्ण दोनों मिला हुआ हो उसी को कहते हैं अक्षर, ठीक है। तो आप लोग बचपन में याद किए थे क ख ग घ, वो सब क्या है, अक्षर है। और अभी मैं यहाँ पर जो लिखी हूँ ये सब वर्ण है, याद रखिएगा। इसको हम लोग बोलेंगे तो स्वर वर्ण की सहायता से ही बोलेंगे, इसको सिर्फ हम लोग लिख सकते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण में अंतर क्या है, वर्ण और अक्षर में अंतर क्या है, और ध्वनि और वर्ण में अंतर, मतलब ये तो दोनों एक ही है, थोड़ा बहुत अंतर था जो मैं आप लोगों को बता दी। अब यहाँ पर आप लोगों के एग्जाम में स्वर वर्ण के टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्वर वर्ण के अलग अलग प्रकार हैं, ठीक है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सही निम्नलिखित में से स्वर दीर्घ स्वर कौन है, लघु स्वर कौन है, संयुक्त स्वर, ठीक है, आवृतमुखी स्वर, तो ये हर एक चीज़ आप लोगों को पढ़ना है। व्यंजन वर्ण से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, संयुक्त व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, हर एक चीज़ मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिए। बस आप लोग लाइक और शेयर करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाते रहिए, क्योंकि आप जो ये लाइक शेयर करते हैं ना, हमें बहुत ज़्यादा अंदर से मोटिवेशन मिलता है और बेहतर से बेहतर कंटेंट लाने की। तो जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर करें। चलिए, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, बस इतना ही रहने देते हैं आज के इस वीडियो में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसी वजह से स्वर्ण वर्ण नहीं पढ़ाई। अगले वीडियो में मैं आप लोग को स्वर्ण वर्ण बता दूंगी, इसके हर एक एक टाइप को, जिससे आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। आप लोग टेंशन फ्री रहिए, हिंदी व्याकरण के हर एक एक टॉपिक को कवर करा दूंगी, व्यंजन वर्ण को भी समझेंगे, हर एक एक टॉपिक समझेंगे, ठीक है। बस आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ समझ में आता है और वीडियो अच्छा लगता है तो अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे, जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर कर दे, स्टेटस वगैरह लगा दे, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।